बिहार में कभी अपने दम पे कोई सरकार मोदी जी देश को बेच दिए।
अरे भैया तो अगर मोदी जी बेच लिए तो पैसा है तो आप खरीद लीजिए।
तो खरीदने वाला खरीद रहे हैं, अडानी जी अंबानी मर्डर खुलेआम हो रहा है, पत्रकार को गोली मार दिया जा रहा है, यहाँ तक कि समस्तीपुर में पुलिस वाले को सुरक्षित नहीं, उनको कर दिया गया।
आपने कहा आपने कहा कि हम पहले कलम से देंगे।
पर tejashwiyadav कह रहे हैं कि अभी तो हमारी एक साल हुई सरकार की।
अरे अगर ऐसे जोड़ें तो केंद्र सरकार भी बहुत सारी वैकेंसियाँ निकलती रहती हैं, कभी पाँच हज़ार कभी दस हज़ार, उस सबको जोड़ दे तो वो लाखों करोड़ में पहुँच जाएगी।
tejashwiyadav बोल रहे हैं कि हमारी सरकार को एक साल हुई है और एक साल में तीन से लेकर पांच लाख के बीच में नौकरी के हमने आवेदन शुरू करवा दिया है।
आपने क्या किया? जो रिक्त स्थान था उसको भरा।
जी।
क्या आपने कोई नया रोजगार उत्पन्न किया? जो सीटें खाली थी उसको आपने भरा है, आपने कोई नया रोजगार तो नहीं खड़ा किया है।
जी।
आप एक साल में, एक साल आपके सरकार में हुआ, कभी आपने ये कोशिश किया कि बिहार में एक इंडस्ट्री लग जाए? आप इंडस्ट्री लगाने का ध्यान ही नहीं है, आप और आप केवल जातीय जनगणना पे लगे हुए हैं, जिसकी जितनी हिस्सेदारी, जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी हिस्सेदारी।
अच्छा।
अगर ये बताइए कि हमारे, हमारे जाति के लोगों का हिस्सेदारी अगर दो परसेंट है तो क्या हम हिस्सेदारी में कम हो जाएंगे?
नहीं नहीं, लेकिन जातीय जनगणना हो रही है बिहार में तो उससे हम पार्टी आदमी का, जो हम पार्टी है उनके लीडर को क्या तकलीफ है?
हम हमेशा विरोध में रहे हैं।
जी।
जनगणना किस आधार पर होना चाहिए? जनगणना गरीबी के आधार पर होना चाहिए, ना कि जाति के आधार पर होना चाहिए।
जा, जाति के आधार पे जनगणना हो रहा है तो उसमें सबको पता चल जाएगा कि बिहार में किसकी जन, कितनी जनसंख्या है और किसकी ज्यादा है।
तो अच्छा, हमको एक आप बात बता दीजिए, जातीय जनगणना कराने से किसको फायदा है?
उससे जनता को फायदा है, फिर किसको फायदा है?
जनता को फायदा नहीं है। ये आने वाले 2024 में लोकसभा के इलेक्शन के वोटों के लिए कि किस जाति का, किस जाति की संख्या कितना ज़्यादा है, उस जाति को कैसे लुभाना है, बिहार सरकार का केवल और केवल ध्यान इसी पे है।
अच्छा, बिहार में कभी अपने दम पे कोई सरकार बना पाएगा क्या?
एकदम बना पाएगा, एकदम बना पाएगा।
कैसे?
यहाँ दिक्कत
ना सरकार ना कोई रोजगार दे ला रही है, कंप-, ना कंपनी ला रही है, ना इंडस्ट्री ला रही है, तो फिर अपने दम पर कैसे सरकार बनाएगी? युवा सरकार पे कैसे भरोसा करेगी?
देखिए, जहाँ तक हमें लगता है आने वाले समय में एनडीए में जितने घटक हैं, जितने दल हैं, उनके बदौलत अगर सरकार बनती है तो हम इतना जानते हैं कि एनडीए में इतने अच्छे अच्छे लीडर हैं जो ये कोशिश कर सकते हैं कि हम बिहार में इंडस्ट्री लग जाए।
जी।
ठीक है, वर्तमान हालात आप देख रहे हैं, आए दिन पेपर में कहीं ना कहीं चोरी, डकैती, लूट, मर्डर का ये चल रहा है सिलसिला। ये पहले नब्बे के दशक में कहा जा रहा था कि बिहार में जंगल राज है और ये जंगल राज पार्ट टू है, इसे हम डिनाई नहीं कर सकते हैं।
जी।
सरकार का फोकस इंडस्ट्री पे है ही नहीं अभी। अभी 1600 करोड़ का पुल गिरा भागलपुर में, किसी ने उस पर सवाल नहीं उठाया।
जी।
कंपनियां नहीं आना चाहती ना यहाँ। ये जो वर्तमान सरकार है, ये कंपनियां यहाँ नहीं आना चाहती, क्योंकि उनको डर है कि हम, हमसे कहीं एक्सटॉर्शन के लिए पैसा ना मांग लिया जाए।
अच्छा ये बात है 18 साल से बिहार में बीजेपी की सरकार थी, लेकिन अभी आज एक साल पहले, डेढ़ साल पहले rjd में जुड़ गई है, rjd की सरकार बिहार में बन गई है। लेकिन सवाल उठता है, अ, हम पार्टी का जो, आ, मेन चेयरमैन है जैसे, आ, जीतनराम माझी जी, तो वो भी तो अब जा रहे हैं bjp में शामिल होने, तो bjp 18 साल में क्या किया जो फिर जीतनराम माझी जब शामिल हो जाएंगे तो वो क्या करेंगे फिर?
पहली बात कि bjp 18 साल रही है सत्ता में, लेकिन आप इस चीज़ को गौर कीजिएगा कि वो 18 साल में केवल और केवल सेकंड फ्रंट थे, फर्स्ट फ्रंट नहीं थे।
जी। जी। जी।
फर्स्ट फ्रंट कौन थे? nitishkumar। कुर्सी पे कौन बैठा? nitishkumar। एक सूबे का मालिक जो कुर्सी पे बैठा है, सारी जवाबदेही उसकी तय होती है।
तो हमारी भी तो कहना यही है क्या बिहार में जो गठ बिना गठबंधन के सरकार कोई बना सकती है क्या अपने दम पे?
बिल्कुल बनाएगी। आपको एक जानकारी के लिए बात बता दें हम, जब 2015 में nitishkumar ने इस्तीफा दिया, ठीक है, क्योंकि nitishkumar उस समय चुनाव हार गए थे, ठीक है, जिसके वजह से उनको जीतनराम माझी को मुख्यमंत्री बनाना पड़ा, ठीक है।
जी। जी।
जब जीतनराम माझी मुख्यमंत्री बने तो आपको ये बात पता होना चाहिए कि जितने भी बिहार पुलिस के कर्मी थे, जिनको 12 महीने का वेतन, आपको पता होगा कि सबसे डिफ़िकल्ट जॉब जो होता है वो पुलिस की होती है, उन लोगों को छुट्टी नहीं मिलती है।
जी। जी।
माननीय श्री जीतनराम माझी ने उनको अपने कलम से 13 महीने का वेतन स्वीकृत किया।
जी।
उन्होंने 12 महीने का वेतन तो मिलता ही मिलता था, एक महीने का एक्स्ट्रा वेतन स्वीकृत किया कि जो वो एक्स्ट्रा टाइम में वो ड्यूटी करते हैं उनको उसका मेहनताना मिलना चाहिए। ये पहला था।
जी।
दूसरा, बहुत सारा योजना लेके आए। अभी जो टीचर को लेके हमेशा बवाल चल रहा है पटना में और आए दिन टीचरों पे लाठी चार्ज हो रहा है,
जी। टीचर पे लाठीचार्ज हो रहा है, छात्र पे हो रहा है, मर्डर खुलेआम हो रहा है, पत्रकार को गोली मार दिया जा रहा है, यहाँ तक कि समस्तीपुर में पुलिस वाले को सुरक्षित नहीं, उनको इनकाउंटर कर दिया गया। अच्छा सर, अभी एक हाल ही में कुछ देर का, अ, माननीय प्रधानमंत्री जी का एक क्लिप वायरल हो रहा है कि संविधान चेंज कर देंगे, क्या ये पॉसिबल है?
ये देखिए, जो संविधान बन गया उसको ना हम चेंज कर सकते हैं ना आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन उस संविधान में संशोधन कर सकते हैं। और मेरा व्यक्तिगत राय ये है कि संविधान में संशोधन किस किस कानून के लिए होना चाहिए, जैसे रेप, मर्डर, जैसे आज योगी जी जो कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में माफियाओं के साथ, क्या ये बिहार में नहीं होना चाहिए?
जी। जी जी जी। बिल्कुल होना चाहिए,
क्या बिहार से माफियागिरी खत्म नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए।
क्या बलात्कारियों को सजा नहीं मिलना चाहिए?
लेकिन सवाल यहाँ पे ये भी है ना, सिर्फ मान चलिए rjd का सरकार है उसमें बल-, बलात्कार हो, bjp के सरकार में भी तो हो रही है, कई अदर राज्य में भी है। जैसे हम अदर राज्य की छोड़िए, हम बिहार की बात कर लेते हैं। बिहार में कई ऐसा जो अभी तो हुआ है, 11 साल की बच्ची के साथ रेप हुआ है और उसे जिंदा दफना गया, दफना दिया गया।
तो हम यही कह रहे हैं ना, हम, हम यही कह रहे हैं ना कि अगर किसी बच्ची के साथ, किसी औरत के साथ रेप हो रहा है तो आप कानून में क्यों नहीं आप पॉस्को एक्ट लेके आए, क्या हुआ उस पॉस्को एक्ट का?
लेकिन बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने नीच जाति को, दलितों को, सबको बोलने का अधिकार दिया है, ठीक है। मोदी जी ने क्या दिया है?
देखिए, मोदी जी ने इस देश को बहुत कुछ दिया है।
लोग तो कह रहे हैं मोदी जी देश को बेच दिए,
अरे भैया तो अगर मोदी जी बेच लिए तो पैसा है तो आप खरीद लीजिए।
तो खरीदने वाला खरीद रहे हैं, अडानी जी अंबानी जी खरीद रहे हैं।
यही तो अच्छा एक बात बताइए आप आप किसी सरकारी बिल्डिंग में जाते हैं, किसी सरकारी कार्यालय में जाते हैं, अगला सरकारी व्यक्ति बैठा है, आप गए, बोले सर काम कराना है, वो क्या बोलेगा?
जी।
दस बजे के बाद आइए, बारह बजे के बाद आइए, एक बजे के बाद आइए।
जी।
जब हम, आप सिंपल सा एक लॉजिक बताइए कि आप कितनों को सरकारी नौकरी दे सकते हैं? क्या आप देश में इतना वैकेंसी है कि सबको सरकारी नौकरी दिया जा सकता है?
ये तो पॉसिबल नहीं है।
ये पॉसिबल नहीं है।
जी।
प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन किसका हो रहा है ये भी तो देखिए आप, हर सेक्टर पे। अब क्या जो डीएमएसपी जो बन रहे हैं, जो आईएएस एकेडमी है, वो प्राइवेट हो जाएगा? ये लॉजिक वाली बात है, वो तो प्राइवेट नहीं ना होगा।
नहीं।
प्राइवेट रेल को प्राइवेट क्यों किया जा रहा है, इसका सीधा सीधा कारण है।
रेल प्राइवेट हो गया, एयरपोर्ट प्राइवेट हो गया, बिजली प्राइवेट हो गया, इंडियन आर्मी को चार साल कर दिया गया।
आप सीधा सीधा समझिए कि बिजली के क्षेत्र में सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना नुकसान हो रहा था। आप इसका रिकॉर्ड उठा के देखिए, हमारे बातों को मत जाइए, इसका, इसका रिकॉर्ड उठा के देखिए।
जी।
रेलवे के क्षेत्र में कितना घाटा हो रहा था। अब प्राइवेटाइजेशन लेके आया तो अब विदाउट टिकट तो चढ़िएगा नहीं, उससे कंपनी को घाटा होगा। कंपनी के जो कर्मचारी है वो देह तो चुराएंगे नहीं, पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी निष्ठा के साथ काम करेंगे।
जी।
अगर कोई कर्मचारी नहीं काम करता है तो कंपनी उसको निकाल बाहर करेगी।
जी सर, चलिए अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा अपना छपरा के बारे में। छपरा के जो पब्लिक है, छपरा का जो, छपरा का जो जनता है, वो हम आदमी, हम पार्टी को कितना सपोर्ट कर रही है?
देखिए, हमारी पार्टी का एक ही नारा है, ठीक है, कि हम गरीबों की पार्टी है, हम जात पात में बिलीव नहीं करते हैं, हम हमारे लिए जात पात कोई मायने नहीं रखता।
जी। जी। जी।
और सभी वर्ग के लोग, वो चाहे यादव हों, चाहे क्षत्रिय हों, ब्राह्मण हो, राजपूत हो, कायस्थ हो, या जितने भी दलित वर्ग के लोग हों, वो सब लोग हमारी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। क्योंकि हमारे जो पार्टी के संरक्षक हैं और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री श्री जीतनराम माझी जी ने जितना इन लोगों के लिए किया और अभी भी करते हैं, ठीक है, इसलिए सभी लोग हमको सपोर्ट करते हैं।
जी। जी।
क्योंकि हम किसी पार्टिकुलर जात के लिए वोट नहीं मांगते हैं, हम सीधे कहते हैं कि भाई हम गरीबों की पार्टी है।
जी। मतलब आप भी ये, आप भी, आप भी ये जानते हैं कि बिहार में जातिवाद पे वोट मिलता है।
हाँ, ये ये किसी से छुपा है?
जातिवाद कौन करता है? जातिवाद कौन करता है? ये तो नेता लोग ही करते हैं।
ये जातिवाद उनसे पूछिए ना, rjd rjd से पूछिए, आर
ये तो सभी पार्टी का जो भी कार्यकर्ता है उन लोगों उन, उन लोगों के ऊपर भी जिम्मेवारी है कि जातिवाद तो वो लोग भी करते हैं।
तो हमारे पार्टी का एक ऐसा स्टेटमेंट दिखाइए ना कि जिसमें हम जातिवाद करते हो। एक ऐसा स्टेटमेंट दिखाइए।
तो बिना जातिवाद को आप कैसे आप अपना कुर्सी बचाइएगा?
हम तो काम करेंगे ना जी, हम काम करेंगे।
जी।
जनता,
काम बिहार के जनता को आप क्या कहना चाहिए काम कर, कर करके आप वोट ले लीजिएगा?
बिहार का जनता जागरूक हो गया है, बेवकूफ़ नहीं है, वो सब देख रहा है।
जी।
और बिहार पिछली बार आप देखिए उठा के एनडीए में जब nitishkumar थे और जब bjp की गवर्नमेंट थी, दोनों गवर्नमेंट जब लोकसभा का इलेक्शन लड़ी, वोट परसेंटेज क्या था और राजद का वोट परसेंटेज क्या था।
जी।
यही आप यूपी में देख लीजिए, यूपी में भी राजनीति उसकी हाँ जातिवाद की राजनीति होती है।
bjp की।
तो जनता समझ गई है। क्या आप 2010 से पहले इस देश में कांग्रेस कहती है मोदी जी ने कुछ नहीं किया, सत्तर साल आपने राज किया, सत्तर साल में आप काहे नहीं फाइव जी फोर जी लेके आए?
जी। जी। फाइव जी फोर जी नहीं लेके आए उस टाइम उस, उस प्रकार का टेक्निकल टेक्नोलॉजी नहीं थी।
क्या बात करते हैं। आज रसिया चले जाइए, अमेरिका चले जाइए, वहाँ जी टेन और जी ट्वेंटी चल रहा है, हम आज जी फाइव में लटके हैं।
तो ये काम कर रहे हैं मोदी जी कर रहे हैं तो लोग लोग भी तो पब्लिक भी तो बोल रहे हैं कि मोदी जी पूरा देश बेच दिया मोदी जी मोदी जी किया क्या? मणिपुर में औरतों को लड़कियों को लंगा कर दिया जा रहा है इस पे क्या कहिएगा?
ये ये देखिए, मणि मणिपुर का अलग विषय था।
वहाँ भी तो bjp की सरकार है।
इस इस संदर्भ में माननीय प्रधानमंत्री जी ने संसद भवन में चर्चा भी की थी, उस पर सवाल भी उसमें उन्होंने कहा था कोई दोषी बख्शा नहीं जाएगा,
जी। जी। मात्र अड़तीस सेकंड महिलाओं का अपमान के लिए।
नहीं कोई नहीं बख्शा जाएगा, वो चाहे कोई भी हो। जब मोदी जी ने खुद संसद भवन में खड़ा होकर लोकसभा में ये कहा कि हाँ हम किसी भी दोषियों को नहीं बख्शेंगे, तो उसके लिए आप इंतजार करिए, देखिए दोषी
चलिए ठीक है जाते जाते जनता को क्या कहना चाहिएगा जो आपको देख रहे हैं?
जनता जनता को यही कहेंगे कि 2024 का इलेक्शन आ रहा है, आप जातिवाद से हटिए, आप क्षेत्रीय मुद्दा पे आइए और क्षेत्रीय मुद्दा पे जो आपके लिए आवाज़ उठाएगा हमेशा उसको सपोर्ट करिए, उसी को जिताइए, ताकि आपका जो क्षेत्र का विकास हो सके और आप जातिवाद से हटके वोट दीजिए।
जी।